Hello friends, very very good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, हिन्दी साहित्य की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को पता है कि आपके एग्जाम में हिंदी लैंग्वेज के 50 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और उसमें कम से कम 5 से 6 प्रश्न आपके जो हैं हिंदी साहित्य के पूछे जाएंगे। ठीक है, तो ये हिंदी साहित्य का पूरा निचोड़ है। टॉप 100 क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ। अगर पूरे 100 क्वेश्चंस को आप लोग अच्छे से तैयार कर लिए तो आपको एग्जाम में इसी क्लास से क्वेश्चन देखने को मिलेगा, इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं आएगा इस क्लास से। ठीक है, तो पूरे के पूरे क्वेश्चन नोट करना है, याद करना है, हिंदी साहित्य में याद ही किया जाता है। ठीक है, तो पेन कॉपी लेके रेडी हो जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। करीब 10 से 12 नंबर की ये क्लास होने वाली है। यहाँ पे डेली क्लासेस का टाइमिंग आप सभी लोग देख सकते हैं। और भी जो है क्लासेस हो गई हैं, जैसे अभी अगर आप लोग करंट अफेयर की मैराथन क्लास नहीं देखे हैं, हिस्ट्री की मैराथन क्लास नहीं देखे हैं, तो प्ले लिस्ट में जाइए, मैराथन की स्पेशल प्ले लिस्ट बना दिया हूँ, उसमें आपको सारी की सारी क्लासेस मिल जाएंगी। ठीक है, तबीयत मेरी थोड़ी नहीं सही है तब भी मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ। इसकी पीडीएफ मैं आपको नहीं दूंगा क्योंकि लगभग 2 घंटे लगे हैं पीडीएफ बनाने में, लगभग 2 घंटे। और एक लाइक कर दीजिएगा और 1 घंटे भी नहीं लगेंगे आपको नोट्स बनाने में। तो मेहनत आप लोग भी करिएगा, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूं तो आप लोग भी मेहनत करिए, आपको तो सरकारी सीट लेना है ना। तो चलिए, और लास्ट में क्लास के बारे में अपना एक फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, प्यारा सा कमेंट ज़रूर छोड़ के जाइएगा, ठीक है। चलिए, पहला प्रश्न है, महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति पर मिला है? हर एक प्रश्न को नोट करना है, हर एक प्रश्न को, ठीक है। लगभग 100 प्रश्न मैंने इस क्लास में लिए हैं, ठीक है। बताइए सब लोग, महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति पर मिला था? यामा पर मिला था, ठीक है, ध्यान रखना। चौथा का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन नंबर पे मत जाइएगा आप लोग, ठीक है। चलिए, केवल प्रश्न को आपको देखना है बस, क्वेश्चन नंबर पे आपको फोकस नहीं करना है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, मुक्ति बोध के लिए जैनेन्द्र कुमार को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? अगर आप लोगों को आंसर पता है तो आप लोग बताते हुए चलेंगे, ठीक है। सभी से रिक्वेस्ट है, सभी लोग हर एक प्रश्न को नोट करेंगे, ठीक है। कोई एक्स्ट्रा माइंड नहीं लगाएगा, ओवर स्मार्ट नहीं बनेगा कि ये मुझे आता है मैं नहीं नोट करूंगा, हिंदी साहित्य मेरी कंप्लीट है। बाद में आप लोग पछताएंगे फिर जब एग्जाम में आएंगे यही सारे प्रश्न कि काश साहिल सर की क्लास देखे होते तो हमारा एग्ज़ाम अच्छे नंबरों से निकल जाता। तो अब वही मैं पढ़ाऊँगा जो आपके एग्ज़ाम में आएगा, ठीक है। तो एक विश्वास के साथ जुड़े रहें हमारे चैनल से, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। जो भी UP B.ED ENTRANCE EXAM की अपडेट है कि वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। मुक्ति बोध के लिए जैनेन्द्र कुमार को किस पुरस्कार जो है से जो है सम्मानित किया गया था? सम्मानित किया गया था साहित्य अकादमी पुरस्कार से, ठीक है। डी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन सन किस सन में और कहाँ पे आयोजित किया गया था, ये आपको बताना है। बताइए सब लोग। एलिमेंट का जवाब देने के प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं।
तो प्रथम विश्व Hindi सम्मेलन 1975 नागपुर में आयोजित किया गया था, ठीक है। 11 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अज्ञेय जी को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? अज्ञेय जी को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। बावारा अहेरी या क्योंकि मैं उसे जानता हूँ, ऑप्शन और भी देख सकते हैं, या महावृक्ष के नीचे, या कितनी नाव में कितनी बार। प्रश्न को एक बार फिर से आप लोग देख सकते हैं कि अज्ञेय जी को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, तो इनको जो है मिला था कितनी नाव में कितनी बार, ठीक है, इसमें ही मिला था अज्ञेय जी को, ठीक है, ध्यान रखना। डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। वीडियो को लाइक जरूर कर देना। चलिए, वर्ष उन्नीस सौ बयासी में इनमें से किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? मैं गारंटी के साथ कहता हूं इस क्लास से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन देखने को मिलेगा, हंड्रेड परसेंट। जितने भी हिंदी साहित्य के प्रश्न आएंगे इस क्लास से बाहर नहीं आएगा, ये मेरी गारंटी है। बिल्कुल फ्री में मैटर आपको दे रहा हूं, एक वीडियो को लाइक कर देना जरूर से जरूर, और भी बच्चों की हेल्प करिए आप लोग वीडियो को शेयर करके। तो उन्नीस सौ बयासी में इनमें से किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? इनमें से महादेवी वर्मा को मिला है, ठीक है। ट्वेंटी का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, किस वर्ष से लेखक और उसकी कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित करना जो है आरंभ हुआ था? तो ये प्रारंभ हो गया था, ध्यान रखना, 1955 से, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। सन 1955 में साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? सन 1955 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? माखनलाल चतुर्वेदी को जो है सम्मानित किया गया था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, हिम तरंगनी किसका काव्य संग्रह है? हिम तरंगनी किसका काव्य संग्रह है? इसे में आपके रचना व रचनाकार वाले सारे के सारे प्रश्न आ जाएंगे आपके, ठीक है। और बहुत ही ज़बरदस्त क्लास होने वाली है, पूरी क्लास ज़रूर देखे जाना आप लोग। हिम तरंगनी किसका काव्य संग्रह है? तो ये है माखनलाल चतुर्वेदी का। हर एक प्रश्न, जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं, मतलब हर एक प्रश्न किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे गए हैं, तो पूरी क्लास ध्यान से जरूर देख लेना, ठीक है। चलिए, हिंदी साहित्य का आधुनिक काल सामान्यतः कब से कब माना जाता है? बताइए, हिंदी साहित्य का आधुनिक काल सामान्यतः कब से कब माना जाता है? आज ये हिंदी की सबसे ज़बरदस्त क्लास होगी, 1850 ईस्वी से माना जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, रामचंद्रिका की रचना किसने की थी? रामचंद्रिका की रचना किसने की थी? केशव ने की थी रामचंद्रिका की रचना। ये very very most important question है आपके एग्जाम के लिए। बाकी क्लासेस आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएंगी, प्ले लिस्ट में आपको Hindi G K, reasoning, subject ability and current affair की जो है क्लासेस मिल जाएंगी। और आज आपकी रीजनिंग की क्लास होगी तो रेडी रहिएगा शाम साढ़े छः बजे पेन कॉपी लेकर। चलिए, जयशंकर प्रसाद जी की पहली कहानी कौन सी थी? Very very most important question आपके एग्जाम के लिए, सभी लोग जवाब देंगे। जयशंकर प्रसाद की पहली कहानी कौन सी थी? तो वो थी आपकी ग्राम। कौन सी थी? ग्राम थी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, श्री रामचरितमानस की रचना किस कवि ने की थी?
मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसकी रचना जो है की गई थी तुलसीदास के द्वारा। किस भाषा में की गई थी? अवधी भाषा में की गई थी, ठीक है, अवधी भाषा में, ठीक है। और देखिए मैं बता दूं, अगर आपकी तैयारी नहीं है तो आप लोग थोड़ा सिलेबस पे अभी फोकस कर लें, अभी आपके पास समय है। और केवल जो प्रैक्टिस सेट लगा रहे हो ना, प्रैक्टिस सेट से कुछ नहीं उखड़ेगा, समझ लीजिएगा, एग्जाम में पछताएंगे। तो जो मैं करवा रहा हूँ चुपचाप उसे आप लोग करिए, नोट्स बनाइए, रिवीजन करिए, अभी आपके पास समय है, ठीक है। और अब आपकी ज़बरदस्त तैयारी ही होगी, क्योंकि जब लास्ट 10 से 15 दिन 20 दिन बचते हैं तभी सभी स्टूडेंट मेहनत करते हैं ज़्यादातर, चाहे मैं हूँ चाहे आप हों। जब 2 से 1 महीना 1.5 महीना बचा रहता है तो उतना मतलब फोकस नहीं होता है पढ़ाई में। तो अब आप लोग फोकस कर रहे होंगे, होप करता हूँ, और करिए। अगर नहीं कर रहे हैं तो कम से कम 5 से 6 घंटे स्टडी में दीजिए अपना समय, तभी आपका एग्जाम अच्छे नंबरों से निकलेगा। तो रामचरितमानस की रचना तुलसीदास के द्वारा की गई थी अवधी भाषा में, ठीक है। चलिए, और अगर आप लोगों को बुक परचेज करना है तो चक्षु प्रकाशन की बुक परचेज कर लीजिए, आप लोग अपनी ज़बरदस्त तैयारी कर सकते हैं, अभी भी आप लोगों के पास समय है, ठीक है। हर मार्केट पे अवेलेबल है चक्षु प्रकाशन की बुक। 2700 से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 6 सॉल्व पेपर आपको 2017 से 22 तक के मिल जाएंगे। नवीनतम पाठ्यक्रम एवं परीक्षा पद्धति पर आधारित पुस्तक, यह पुस्तक हर हाल में अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ है, एस आर आर पब्लिकेशन की बुक है। इस बुक में एग्जाम पैटर्न के बारे में अच्छे से समझाया गया है। नीचे देख सकते हैं इसकी विषय सूची एंड यहाँ पे देख सकते हैं चैप्टर सारे के सारे दिए गए हैं, यानी कि B.Ed ENTRANCE EXAM का जितना भी सिलेबस है पूरा सिलेबस कंप्लीट किया गया है स्टेप बाय स्टेप। यहाँ पे इसकी आंसर सीट भी नीचे आप लोग देख सकते हैं, पूरा पेपर लगाया गया है। ये आंसर सीट यार यहाँ पे हर क्वेश्चन का सोल्यूशन भी आप लोग देख सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी बुक है, मार्केट में सबसे अच्छी बुक है चक्षु प्रकाशन की बुक से आप लोग अपनी सरकारी सीट की तैयारी कर सकते हैं। और गाइड के अलावा इनकी प्रैक्टिस सेट की भी बुक आती है। प्राइस वगैरह देखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, उससे आप लोग प्राइस भी चेक करके अपना जो है परचेज कर सकते हैं ऑनलाइन भी, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं दोनों पुस्तकों के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, बाकी हर मार्केट पे अवेलेबल हैं दोनों पुस्तकें। 15 प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे एंड उनतालीस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, छः सॉल्व पेपर आपको देखने को मिल जाएंगे। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, गोदान का लेखक कौन है? बताइए गोदान का लेखक कौन है? ये तो मैं अपनी प्रैक्टिस सेट की भी क्लास में करवा चुका हूँ, मुंशी प्रेमचंद गोदान के लेखक हैं, ठीक है। हर एक प्रश्न को नोट करना है, ठीक है। मैं नोट करने का तरीका आपको बता देता हूँ। जैसे गोदान, ये गोदान आप लोग लिख लिए हैं, ठीक है, गोदान। अब ये गोदान किसकी है? प्रेमचंद जी की है, तो केवल प्रेमचंद लिख लीजिए बस, ऐसे ही। ये नहीं कि पूरा क्वेश्चन लिखिए फिर ऑप्शन, ऐसे नहीं करना है। डायरेक्ट प्रश्न डायरेक्ट उत्तर, बस एक ही लाइन में। जितना शॉर्टकट तरीके से आप लोग नोट्स बनाएंगे उतना समय आपका बचेगा और उतना ही मतलब आसानी होगी रिवीजन करने में। और रिवीजन ज़रूर करते हुए चलिएगा। Hindi का प्रथम समाचार पत्र 1826 ईस्वी में कहाँ से प्रकाशित हुआ था, बताइए। 11 का जवाब देने का प्रयास करेंगे भाई। 500 प्रश्न में मैं छांटा हूँ ये सारे के सारे 100 क्वेश्चन। इतनी मेहनत मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूँ, फीवर है उसके बावजूद भी आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ। तो एक वीडियो को लाइक कर देना ताकि मैं और भी मोटिवेट हूँ आप लोगों के लिए कंटेंट लाने के लिए ऐसे ही।
Hindi का प्रथम समाचार पत्र 1826 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था कलकत्ता से। 11 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सूर सागर के रचयिता कौन है? बताइए सूर सागर के रचयिता कौन है? ट्वेल्व का जवाब देने का प्रयास करेंगे तो शूर सागर के रचयिता हैं सूरदास। कौन है? सु से सूर, सु से सूरदास, ध्यान रखना। एलेवन का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वीडियो के एग्जाम में, यूपीएसआई के एग्जाम में पूछा गया है प्रश्न, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। हिन्दी साहित्य को कितने कालखंडों में विभक्त किया गया है? बताइए हिन्दी साहित्य को कितने कालखंडों में विभक्त किया गया है? चार खंडों में विभक्त किया गया है, ठीक है, चार कालखंडों में। तो 16 का भाई आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, नोट जरूर से जरूर कर लीजिएगा। जितने भी मैं 100 क्वेश्चंस करवाऊं सबके सब क्वेश्चन आपको नोट करने हैं। अगर आप लोग वाकई में सीरियस हैं तो आप लोग नोट करेंगे, ठीक है। तो कितने कालखंडों में विभक्त किया गया? चार में। कौन कौन से? आदिकाल, पूर्व मध्यकाल एंड उत्तर मध्यकाल और आधुनिक काल, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, आधे अधूरे किस विधा की रचना है? बताएंगे सब लोग, आधे अधूरे किस विधा की रचना है। और आप लोग नोट्स बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं? ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है seven nine zero five six three two five double three पे आप लोग व्हाट्सअप में अपने नोट्स वगैरह भेजा करें ताकि मैं देखूं आप लोग वाकई में बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं। तो आधे अधूरे किस विधा की रचना है? ये है नाटक, ये मतलब एक नाटक है। 17 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। उर्वशी किसका काव्य है? उर्वशी जो है किसका काव्य है? ऑप्शन देखिए फिर आप लोग बताइए उर्वशी किसका काव्य है। और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सब के सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो उर्वशी किसकी है? रामधारी सिंह दिनकर जी की है, ठीक है। तो ए वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए जितनी भी रचना वाले प्रश्न हैं सब के सब इसमें आपके कवर हो जाएंगे। पंजाब में हिंदी का प्रचार किसने किया था? बताइए सब लोग, पंजाब में हिंदी का प्रचार किसने किया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पंजाब में हिंदी का प्रचार किसने किया था? श्रद्धालाल फिल्लौरी ने किया था, ठीक है। 23 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन अष्ट छाप का कवि है? बताइए सब लोग, कौन अष्ट छाप का कवि है? तो इसमें अष्ट छाप का कवि है सूरदास। कौन है? सूरदास है। 26 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कुछ समझने की चीज़ नहीं है, केवल याद करना है बस आपको, ठीक है। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी की प्रसिद्ध रचना कौन सी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है। तो प्रिय प्रवास ये जो रचना है किसकी है? अयोध्या सिंह उपाध्याय यानी कि हरिऔध जी की है। तो बी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, स्टार लगा रहा हूँ, नोट कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। चलिए, और जितने भी लोग बिना सब्सक्राइब करके हमारे चैनल पर जुड़े हैं, क्लास देख रहे हैं, मजे ले रहे हैं, तो सब्सक्राइब कर लो। आगे भी आपको इसी तरह मदद मिलेगी। जब आप लोग एग्जाम दे लेंगे तो काउंसलिंग कैसे होती है, एडमिशन का प्रोसेस क्या होता है, एंड टेट सी टेट का जब एग्जाम देंगे तो जैसे मैं दोनों एग्जाम्स को क्वालिफाई किया हूँ, UP TET and C TET exam को, वही तरीका आपको बताऊंगा। मात्र 30 से 35 दिनों में आप लोग पढ़कर UP TET and C TET exam को धुआं धुआं कर सकते हैं। तो फणीश्वरनाथ रेणु द्वारा रचित उपन्यास का नाम क्या है? मुद्रा राक्षस तो विशाखदत्त की है, ठीक है।
मैला आंचल, मधुशाला तो हरिवंश राय बच्चन जी की है, मैला आंचल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये फणीश्वरनाथ रेणु जी की है, ठीक है। चलिए, इनमें से कौन सी मीराबाई द्वारा रचित रचना नहीं है? बताइए, इनमें से कौन सी मीराबाई द्वारा रचित रचना नहीं है? तो गीत गोविंद हो गया, यहाँ पे राम गोविंद हो गया, राग सोरठा के पद हो गया, वैदेही वनवास हो गया। तो कौन सी मीराबाई द्वारा रचित रचना नहीं है, ये आपको बताना है। देखिए यहाँ पे जैसे राग सोरठा के पद हो गया, ठीक है, एंड यहाँ पर जो है राम गोविंद हो गया। यहाँ पे केवल गीत गोविंद, मतलब प्रिंटिंग में थोड़ा मिस्टेक हो गया है, तो गीत गोविंद की टीका, गीत गोविंद की जो है टीका होना चाहिए यहाँ पे, गीत गोविंद की टीका। तो ये तीनों आपकी जो है मीराबाई जी की जो है रचना है। यहाँ पे अगर केवल गीत गोविंद तो वो जयदेव की हो जाएगी, गीत गोविंद की टीका तो ये मीराबाई की है, वैदेही वनवास ये इसमें मीरा की, मीराबाई की नहीं है, ये जो है अयोध्या सिंह उपाध्याय की है, ठीक है। तो तीनों नोट कर लीजिएगा, गीत गोविंद की टीका, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। सत्यार्थ प्रकाश उपन्यास के लेखक का नाम क्या है? सत्यार्थ प्रकाश उपन्यास के लेखक का नाम क्या है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दयानंद सरस्वती हैं इसके लेखक, तो यहाँ पे दयानंद भारती है, तो यही सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। सत्यार्थ प्रकाश उपन्यास के लेखक का नाम क्या है? मैंने अभी आपको बता ही दिया। पृथ्वीराज रासो किस लेखक की रचना है? पृथ्वीराज रासो किस लेखक की रचना है? चंद बरदाई की है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलिए, इनमें से कौन सी गजानन माधव मुक्तिबोध जी द्वारा जो है रचित रचना नहीं है? अंधा युग नहीं इसमें, ये धर्मवीर भारती जी की है, ठीक है। चलिए बाकी सब नोट कर लीजिएगा आप लोग, सब नोट कर लीजिएगा, सब आपकी मुक्तिबोध जी की है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। रंगभूमि किस प्रसिद्ध लेखक द्वारा रचित उपन्यास है? रंगभूमि किस प्रसिद्ध लेखक द्वारा रचित उपन्यास है? यह है प्रेमचंद की जी का, ठीक है। चलिए, तुलसीदास जी द्वारा रचित प्रसिद्ध महाकाव्य का नाम क्या है? रामचरितमानस, अभी मैंने आपको बता दिया था, तो 38 का जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अवधी भाषा में लिखा गया था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। बीजक किसकी रचनाओं का संग्रह है? बीजक जो है किसकी रचनाओं का संग्रह है? तो यह है कबीर दास जी का, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, तुलसीदास द्वारा रचित रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोग 43 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। टोटल आपके 7 कांड हैं। कितने कांड हैं? 7 कांड हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अंधेर नगरी नाटक के रचयिता कौन है? अंधेर नगरी नाटक के रचयिता कौन है?
तो इसके रचयिता है Bharatendu Harishchandra. Most important question है, ये भी कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, अतीत के चलचित्र किसकी रचना है? अतीत के चलचित्र किसकी रचना है? अयोध्या सिंह की या सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की, महादेवी वर्मा की, सियाराम शरण गुप्त जी की। तो अतीत के चलचित्र किसकी रचना है? तो ये रचना है महादेवी वर्मा जी की। ध्यान रखना 48 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। वीडियो को लाइक जरूर कर दो सभी लोग, वीडियो को लाइक करो, फटाफट लाइक करो, बहुत ही कम लाइक है। आज देखता हूँ कि आज आप लोग लाइक की संख्या कितनी ले जाते हैं। चलिए, लज्जा किस लेखक या लेखिका की कृति है? और भी जितने लोग फॉर्म भरे हैं उनको वीडियो को शेयर करें कि education with sahil ऐसा एक प्लेटफॉर्म है, यूट्यूब चैनल है जहां पे बिल्कुल फ्री में तैयारी कराई जा रही है और सही कंटेंट दिया जा रहा है जो एग्जाम में आएगा। तो लोगों को शेयर करें, जोड़ें, रिस्पांस थोड़ा मिले तब तब मैं भी आप लोगों के लिए एक्टिव हूँ, ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट दे सकूँ। लज्जा किस लेखक या लेखिका की कृति है? नोट करिए, ये है तस्मीना नसरीन की, ठीक है। चलिए ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो गया है। झूठा सच के लेखक कौन है? बताइए सब लोग, झूठा सच के लेखक कौन है? तो झूठा सच के लेखक हैं यशपाल। कौन है? यशपाल हैं, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। महादेवी वर्मा का प्रथम काव्य संकलन जो है, संकलन कौन सा था? बताइए सब लोग, महादेवी वर्मा का प्रथम काव्य संकलन कौन सा था? निहार था, ठीक है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, विनय पत्रिका किस कवि की रचना है? विनय पत्रिका किस कवि की रचना है? बताइए सब लोग, विनय पत्रिका जो है किस कवि की रचना है? तो यह है तुलसीदास जी की, ठीक है। बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, नाटक स्कंदगुप्त की रचना किसने की थी? बताइए सब लोग, स्कंदगुप्त एक नाटक है, इसकी रचना किसने की थी आपको बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नाटक स्कंदगुप्त की रचना किसने की थी? इसकी रचना की गई थी जयशंकर प्रसाद के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुमार संभव के रच-, जो रचयिता हैं कौन है? कुमार संभव के रचयिता कालिदास हैं, ठीक है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है। सतसई के लेखक कौन है? बताइए, सतसई के लेखक बताएं सब लोग, सतसई के लेखक कौन है? हर एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है आपकी एग्जाम के लिए। तो सतसई के लेखक कौन है? बिहारी लाल हैं, ठीक है। 75 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, पृथ्वीराज रासो किस कवि की रचना है? पृथ्वीराज रासो किस कवि की रचना है? और जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं सभी लोग एक एक कमेंट जरूर करेंगे, ठीक है। चलिए, तो पृथ्वीराज रासो किसकी है? चंदबरदाई की है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न, आषाढ़ का एक दिन किसकी रचना है? आषाढ़ का एक दिन किसकी रचना है?
तो ये है मोहन राकेश जी की, ठीक है, ध्यान रखना। अट्ठासी का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है। तो बताइए प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? सभी को गुड आफ्टरनून भाई, वीडियो को लाइक कर दो। डेली डेढ़ बजे आप लोग ज्वाइन हो जाया करें और सुबह नौ बजे वाली क्लास जीके वाली क्लास में ज्वाइन हो जाया करें। अगर सुबह वाली क्लास नहीं देखे हैं तो इस क्लास को देखने के बाद आप लोग जरूर देखिएगा उस क्लास को। तो प्रकृति का सुकुमार किसे कहा जाता है? सुमित्रा नंदन पंत को कहा जाता है, ध्यान रखना। बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, कादम्बरी किस लेखक की रचना है? अभी स्टार्टिंग में मैंने बताया था कादम्बरी किस लेखक की रचना है, ये बाण भट्ट की है, ठीक है। बी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, मधुशाला किसके द्वारा रचित है? स्टार्टिंग में इसको भी बता दिया था, हरिवंश राय बच्चन जी की है ये, ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हंड्रेड का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए वीडियो को लाइक करो सभी लोग, चलिए लाइक कर दो, बहुत ही कम लाइक है अभी। आधे अधूरे किस विधा की रचना है? आधे अधूरे किस विधा की रचना है? ये है नाटक आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, आगे चलते हैं। हिंदी गद्य का सर्वप्रथम युग किसे माना जाता है? हिंदी गद्य का सर्वप्रथम युग किसे माना जाता है? द्विवेदी युग को, प्रेमचंद युग को, शुक्ल युग को या भारतेंदु युग को? तो ये माना जाता है भारतेंदु युग को। हिंदी गद्य का सर्वप्रथम युग किसे माना जाता है? भारतेंदु युग को। ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, 111 का। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, अमृत और विष किसकी रचना है? बताएंगे सब लोग, अमृत और विष किसकी रचना है? तो ये है अमृतलाल नागर जी की, ठीक है, ध्यान रखना, आ से अमृत, आ से अमृतलाल, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, अग्नि परीक्षा किस रचनाकार की कृति है? अग्नि परीक्षा किस रचनाकार की कृति है? तो ये है आचार्य तुलसी जी की, ठीक है, ध्यान रखना, बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत की खोज किसकी कृति है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। भारत की खोज किस किसकी कृति है? ये जवाहरलाल नेहरू जी की है, ध्यान रखना, सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मृगनयनी एक उपन्यास है, तो इसके जो है लेखक कौन है ये आपको बताना है। एक सौ उनतीस का जवाब देने के प्रयास करेंगे। इसके लेखक कौन है? तो वृंदावन लाल वर्मा है इसके लेखक मृगनयनी के, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी का नाम क्या है? हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी का नाम क्या है? एक सौ तैंतीस का जवाब देने का प्रयास करेंगे। हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी का नाम क्या है? नोट करिए, इंदुमती, ठीक है। ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, इंदुमती आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, कबीर दास की भाषा कौन सी थी? कबीर दास की भाषा कौन सी थी?
कबीर दास जी की भाषा कौन सी थी? तो सदुक्कड़ी थी, ध्यान रखना, ठीक है। डी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सूरदास के गुरु कौन थे? सूरदास के गुरु कौन थे बताएं सब लोग। सूरदास के गुरु कौन थे? सभी को गुड आफ्टरनून भाई। सूरदास के गुरु थे वल्लभाचार्य। कौन थे? वल्लभाचार्य थे, ठीक है। चलिए, Hindi भाषा का प्रथम प्रामाणिक ग्रंथ कौन सा है? Hindi भाषा का प्रथम प्रामाणिक ग्रंथ कौन सा है? पृथ्वीराज रासो है आपका, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा हिन्दी साहित्य का काल विभाजन नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा हिन्दी साहित्य का काल विभाजन नहीं है? और भी जैसे Hindi में कुछ चैप्टर्स अभी व्याकरण में बचे हुए हैं, हिन्दी साहित्य का तो आज आपका क्लियर हो जाएगा इसी क्लास में पूरा, ठीक है। हिन्दी साहित्य की दोबारा क्लास नहीं होगी, ये हिन्दी साहित्य की फर्स्ट एंड लास्ट वीडियो है। हंड्रेड तैयार कर लिए क्वेश्चन तो बहुत है, इससे बाहर नहीं आएगा, गारंटी के साथ कहता हूँ मैं। निम्नलिखित में से कौन सा हिन्दी साहित्य का काल विभाजन नहीं है? Hindi में जैसे व्याकरण में अभी कुछ चैप्टर्स बचे हुए हैं, जैसे रस, छंद, अलंकार बचा हुआ है, संधि समास बचा हुआ है एंड आपका तत्सम तद्भव बचा हुआ है, तो पाँच से छः चैप्टर बचे हैं, उसको मैं क्लियर करवा दूंगा इकट्ठा मैराथन लेके। निम्नलिखित में से कौन सा हिन्दी साहित्य का काल विभाजन नहीं है इसमें? तो ये वाला आपका नहीं है, संयुक्त काल नहीं है, ठीक है। चलिए, अभी मैंने बताया था चार खाल, चार मतलब काल में विभाजित है, तो ये आपका नहीं है। सुमित्रा नंदन पंत को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो भाई इनको मिला था चिदम्बरा पर, चिदम्बरा कृति पर इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। इनमें से कौन भक्तिकालीन कवि नहीं है? इनमें से कौन भक्तिकालीन कवि नहीं है? तो इसमें से सूरदास हैं, तुलसीदास हैं, कबीरदास हैं, बिहारी भक्तिकालीन कवि नहीं है, तो एक सौ इक्यावन का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हंस पत्रिका के संपादक थे कौन? हंस पत्रिका के संस्थापक संपादक जो है कौन थे? तो वो थे आपके प्रेमचंद। कौन थे? प्रेमचंद थे, ठीक है। चलिए, दिए गए विकल्पों में से निर्गुण भक्ति काव्य के प्रमुख कवि कौन हैं? तो वो हैं आपके कबीर दास, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? कतई जहर वाला प्रश्न है, नोट करिएगा, सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है। पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? यह है आदिकाल की, ठीक है। एक सौ चौवन का जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, वैदेही वनवास किसकी रचना है? अभी मैंने बताया था ना, जो एक मीराबाई वाला प्रश्न आया था, तो इसमें कौन सी नहीं था, मतलब ये बताना था। वैदेही वनवास किसकी रचना है? अयोध्या सिंह उपाध्याय की है, ठीक है। एक सौ चौरासी के भाई ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, अच्छा प्रश्न था, सभी लोग ऐसे ही जवाब दिया करें। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, तुलसीदास किसकी कविता है? तुलसीदास किसकी कविता है? तुलसीदास किसकी कविता है? तो ये है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की, ठीक है। चलिए, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, कनुप्रिया के रचनाकार कौन है? कनुप्रिया के रचनाकार कौन है? तो कनुप्रिया के रचनाकार कौन है? नोट करिए, धर्मवीर भारती। अन्या से अनन्या आत्मकथा किसकी कृति है? कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछा जा चुका है। अन्या से अनन्या आत्मकथा किसकी है? प्रभा खेतान जी की है। एक सौ नवासी का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, Hindi का पहला समाचार पत्र कौन था? उदंत मार्तंड। इसके जो है संपादक का वर्ष आपको बताना है, तो 1826, ठीक है। Hindi का पहला समाचार पत्र कौन सा है? उदंत मार्तंड है, ठीक है, नोट करिएगा। आगे चलते हैं, Hindi का पहला पत्र कौन सा है? अभी मैंने बताया उदंत मार्तंड आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए, कतई जहर वाले प्रश्न हैं सारे के सारे। Hindi का प्रथम मौलिक उपन्यास किसे माना जाता है? Hindi का प्रथम मौलिक उपन्यास किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है परीक्षा गुरु को, ठीक है। चलिए, Hindi का प्रथम मौलिक उपन्यास नोट कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। वीडियो को लाइक करो, बहुत ही कम लाइक है यार, कम से कम इतनी मेहनत कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, फीवर आने के बावजूद। अभी जस्ट मैं दवा खाया हूँ और आप लोगों की क्लास लेना स्टार्ट कर दिया मैं। कवितावली के रचनाकार हैं कौन? बताइए, कवितावली के रचनाकार हैं कौन? 225 का भाई जवाब देंगे। तो इसके जो रचनाकार हैं भाई कौन है? तुलसीदास हैं। कौन है? तुलसीदास। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, परमाल रासो किसके द्वारा रचित है? Parmal Raso most important question है। परमाल रासो किसके द्वारा रचित है? ये जगनी के द्वारा जो है रचित है, ठीक है, परमाल रासो। रामचरितमानस की भाषा क्या है? अभी मैंने बताया था अवधी है, ठीक है। हल्के में मत लीजिएगा, सारे के सारे प्रश्न हैं, अगर इसमें से प्रश्न आए तो गलत नहीं होना चाहिए आप लोग, ठीक है। आनंद कादम्बनी के संपादक कौन थे? आनंद कादम्बनी के संपादक कौन थे? नोट करिए, वो थे बद्रीनारायण चौधरी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, आधे अधूरे नाटक के रचनाकार कौन है भाई? आधे अधूरे नाटक के रचनाकार कौन है? वो हैं मोहन राकेश, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, प्रथम तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है कौन सा? प्रथम तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ तिरालीस, ठीक है। हर एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है, हर प्रश्न में मुझे इंपॉर्टेंट ना लिखना पड़े, स्टार ना लगाना पड़े, इसलिए कि आप लोग नोट कर लें। बीजक किसकी रचना है? बीजक, तो बीजक किसकी रचना है? कबीर दास की है, ठीक है। चलिए, हर एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आगे चलते हैं। सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन थे? नोट करिए सब लोग, इसके जो हैं संपादक थे आपके महावीर प्रसाद द्विवेदी, बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। किस कवि को कवियों को कवि कहा जाता है? ये अपनी प्रैक्टिस सेट की क्लास में मैं क्वेश्चन करवा चुका हूँ। किस कवि को कवियों को कवि कहा जाता है? तो ये कहा जाता है शमशेर बहादुर सिंह को, ठीक है, ध्यान रखना। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, Hindi का पहला पत्र मैंने आपको अभी बता दिया, दो सौ इकसठ का सी वाला करेक्ट हो जाएगा, उदंत मार्तंड। प्रेम सागर किसकी रचना है? प्रेम सागर, दो सौ बासठ का जवाब देंगे। प्रेम सागर किसकी रचना है? स्टार लगा के नोट कर लेना, लल्लू लाल जी की है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना, किस रचनाकार की पंक्ति है? ये भी प्रश्न करवा चुका हूँ अपनी मैं प्रैक्टिस सेट की क्लास में। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन मैं प्रैक्टिस सेट की क्लास में करवाने की कोशिश करता हूँ कि सारे के सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएं। बट जो भी अब टॉपिक वाइज वाली क्लासेस हों, अब जो मेरी क्लासेस हों, एक भी क्लासेस आप लोग से नहीं छूटनी चाहिए अगर वाकई में आप लोग सीरियस हैं एग्जाम को लेकर तो। दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना, किस रचनाकार की पंक्ति है? तो ये है कबीर दास जी की, ठीक है। चलिए, चिंतामणि किसका निबंध संग्रह है भाई बताइए? चिंतामणि किसका निबंध संग्रह है? रामचंद्र शुक्ल जी का है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किस वर्ष हुई थी? यह भी प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। अठारह सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई थी काशी नागरी प्रचारणी सभा की। चलिए, इद त्रयमम किसकी रचना है? ये है मैत्री पुष्पा की, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, चंदायन के रचयिता कौन है? ये भी प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया है, चंदायन के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता नोट करिए मुल्ला दाऊद हैं, ठीक है। कौन है? मुल्ला दाऊद। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, द्विवेदी युग का नामकरण किया गया था किसके नाम पर? यह भी प्रश्न मैं करवाया हूँ। द्विवेदी युग का नामकरण किया गया था महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर, ठीक है। दो सौ सत्तर का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, आवारा मसीहा जीवनी में किसका जीवन चरित्र है? तो आवारा मसीहा जीवनी एक है, इसमें जो है किसका जीवन चरित्र है बताइए सब लोग। दो सौ बहत्तर का राइट आंसर क्या होगा? इसमें शरद चंद्र चट्टोपाध्याय का जो है जीवन चरित्र है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, अन्या से अनन्या किसकी रचना है? प्रभा खेतान की है। दो सौ पचहत्तर का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, करवा चुका हूँ, रिपीट हो गया है। Hindi पुनर्जागरण काल किसे कहा जाता है? किस युग को Hindi पुनर्जागरण काल किसे कहा जाता है? तो नोट करिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, भारतेंदु युग को कहा जाता है Hindi पुनर्जागरण का काल, ठीक है। अमीर खुसरो का पूरा नाम बताइए, अमीर खुसरो का पूरा नाम बताइए भाई सभी लोग। अबुल हसन यमुद्दीन खुसरो इसका पूरा नाम था अमीर खुसरो का। हिन्दी साहित्य के इतिहास का प्रथम लेखक कौन था? हिन्दी साहित्य के इतिहास का प्रथम लेखक कौन है? गार्सा द तारसा, ठीक है। चलिए, अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है?
बताइए सब लोग 325 का राइट आंसर क्या होगा? अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? स्वयंभू को कहा जाता है, ठीक है। चलिए, चंद बरदाई किसके राग जो है दरबारी थे? चंद बरदाई किसके दरबारी कवि थे? तो ये थे महाराज पृथ्वीराज चौहान के। 326 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पृथ्वीराज रासो किस कवि की रचना है? ये भी प्रश्न करवा चुका हूं, चंद बरदाई जी की है, ठीक है। चलिए, आदिकालीन साहित्य का प्रमुख रस है, आदिकालीन साहित्य का प्रमुख रस है वीर रस है आपका, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, किस विद्वान ने हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को वीर गाथा काल नाम दिया था? ऑप्शन देखिए, प्रश्न को देखना है तो फिर से आप लोग देख सकते हैं कि किस विद्वान ने हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल को वीर गाथा काल नाम दिया था। तो ये दिए थे, नाम दिए थे भाई आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, ठीक है। तो ये आपका सी वाला यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दो, अभी भी कुछ क्वेश्चंस और बचे हैं। हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? पृथ्वीराज रासो है आपका भाई, ठीक है। चलिए चैनल को सब लोग सब्सक्राइब कर लो। अष्टछाप के संस्थापक बताइए कौन है? अष्टछाप के संस्थापक, अष्टछाप के संस्थापक हैं विट्ठल नाथ हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, कवि प्रिया के रचनाकार का नाम बताइए। कवि प्रिया के रचनाकार का नाम बताइए सब लोग। केशव हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, उर्वशी किसकी रचना है? ये मैंने प्रश्न करवा दिया अभी, बताइए किसकी है? रामधारी सिंह दिनकर की है, ठीक है। चलिए, गुनाहों के देवता मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गुनाहों के देवता के लेखक कौन है? धर्मवीर भारती हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, अग्निपथ किसकी रचना है? अग्निपथ किसकी रचना है? ये रामधारी सिंह दिनकर जी की है, ठीक है। देवदास के लेखक कौन है बताइए? देवदास के लेखक शरतचंद्र चटर्जी हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, भीष्म साहनी को साहित्य अकादमी किस रचना के लिए जो है मिला था? इनको जो है तमस के लिए मिला था, तमस के लिए, ठीक है। पृथ्वीराज रासो किसकी रचना है? पृथ्वीराज रासो जो है किसकी रचना है? ये भी प्रश्न रिपीट हो गया, ये चंदबरदाई जी की है, ठीक है। चलिए, चंदायन किस कवि की रचना है? चंदायन, ये भी रिपीट हो गया है, मुल्ला दाऊद की है, ठीक है। मृच्छकटिकम किसकी रचना है? मृच्छकटिकम, तो ये है शूद्रक की, ठीक है। चलिए, रघुवंशम किसकी कृति है बताइए? रघुवंशम कालिदास की है, ठीक है। मेघदूत के लेखक कौन है? यह भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, कालिदास। आप लोग बताइए भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? भारत का शेक्सपियर, संगीत राज के रचयिता कौन है बताइए? और भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? सभी लोग कमेंट बॉक्स में छापेंगे इसका प्रश्न जवाब दें सभी लोग। संगीत राज के रचयिता कौन है? राणा कुंभा है, ठीक है। चलिए, प्रथम राष्ट्रकवि कौन थे? प्रथम राष्ट्रकवि कौन थे? तो मैथिली शरण गुप्त थे प्रथम राष्ट्रकवि, ठीक है। चलिए, कामायनी महाकाव्य के रचयिता कौन है भाई? कामायनी जयशंकर प्रसाद आपके सही हो जाएंगे, ठीक है, जयशंकर प्रसाद। पद्मावत के रचयिता का नाम मैंने बता दिया था, मलिक मोहम्मद जायसी, ठीक है। विनय पत्रिका किसकी रचना है? ये भी प्रश्न रिपीट हो गया है। विनय पत्रिका तुलसीदास, ठीक है। अतीत के चलचित्र, ये भी प्रश्न रिपीट हो गया है। अतीत के चलचित्र महादेवी वर्मा जी के हैं। राग दरबारी के लेखक कौन है? श्रीलाल शुक्ल हैं, ठीक है। सब प्रश्न को नोट कर लीजिएगा। दोहावली किसकी रचना है? दोहावली ये तुलसीदास जी की है। रामचरितमानस के रचयिता कौन है? तुलसीदास, मैंने बता दिया था। कृष्ण गीतावली किसकी रचना है? तो ये तुलसीदास की है। ये लास्ट प्रश्न अभी और बचे हैं। हिंद साहित्य अकादमी पुरस्कार कितनी भाषाओं के लिए प्रदान किया जाता है? ये जो है कितने भाषाओं के लिए प्रदान किया जाता है? चौबीस भाषाओं के लिए, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए, भरत मुनि की रचना कौन सी है? इसमें नाट्यशास्त्र है, ठीक है। चलिए, इसमें से बताना है सूरदास की इनमें से कौन सी रचना है? साहित्य लहरी है, ठीक है। अब आप लोगों से एक मैं प्रश्न पूछ रहा हूँ, इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। बहुत ही सरल प्रश्न है, ठीक है। प्रश्न सुनिए ध्यान से और उसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। प्रश्न है यहाँ पे समाज, चलिए समाज से प्रश्न पूछ लेता हूँ। जैसे यहाँ पे प्रतिदिन है आपका, प्रतिदिन, प्रतिदिन में आपको समास बताना है कौन सा है समास, ठीक है, प्रतिदिन में, ठीक है। और आज की ये क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर देना। बहुत मेहनत लगी इस क्लास में, दो घंटे पीडीएफ बनाने में और क्लास लेने में अलग सा समय लगा है। दवा खा के क्लास ले रहा हूँ, आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ, तो वीडियो को यार लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है, ताकि मैं मोटिवेट हो जाऊँ कि हाँ मेरी मेहनत काम आ रही है आप लोगों के, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास पे। Thank you so much. इसकी पीडीएफ वगैरह नहीं दूंगा, आप लोग भी मेहनत करें, ओके। चलिए thanks for watching. Channel को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली जो भी बीएड की अपडेट आए, एडमिट कार्ड से रिलेटेड, काउंसलिंग से रिलेटेड, एडमिशन से रिलेटेड कोई भी अपडेट है वो अपडेट आपको मिलते रहें। Thank you so much.